बिहारी श्री हरदास राधे राधे। अक्षय तृतीया अक्षय तृतीया पर देखिए हमने अपने ठाकुर जी का जो है चंदन श्रृंगार किया है और आप उसके लिए कोई भी चंदन ले सकते हैं। आप गोपी चंदन ले सकते हैं, पीला चंदन ले सकते हैं या कोई सा भी आप चंदन ले सकते हैं और उससे आप ठाकुर जी का सुंदर सा श्रृंगार कर सकते हैं। तो आइए अब हम शुरू करते हैं अपने ठाकुर जी का सुंदर सा श्रृंगार। तो ये देखिए, पहले चंदन से हमने पूरे उनके बाजूबंद बनाए हैं और ये उनके फेस का श्रृंगार हो चुका है और अब उनके ये बाजूबंद बन रहे हैं और इस तरीके से ठाकुर जी का पूरा चंदन श्रृंगार किया जाता है। अक्षय तृतीया के दिन आप अगर ठाकुर जी को चंदन अर्पित करते हैं तो उन्हें बहुत ही सुख और आनंद की प्राप्ति होती है। और ये देखिए, ये धीरे धीरे करके अब उनका चंदन श्रृंगार जो है वो चल रहा है। और अक्षय तृतीया के दिन जो है हमने देखे उनके वस्त्र भी जो है, उनके गले के हार भी और जो उनका पूरा श्रृंगार किया है वो सिर्फ चंदन से ही बनाया है। और ये उनकी आंखों के पास देखिए कितनी सुंदर प्यारी सी पत्रावली की है। और ये आप उनका फेस जो देख रहे हैं, ये सब जो है चंदन से ही उनका श्रृंगार हो रहा है, ये देखिए। और ये बहुत बारीकी का काम है और बहुत सुंदर ही चंदन का श्रृंगार होता है। आपने कई मंदिरों में भी देखा होगा कि वहाँ पर अक्षय तृतीया के दिन ठाकुर जी को जो है चंदन श्रृंगार धारण कराया जाता है। आप राधा दामोदर में देखिए, चाहे आप किसी भी मंदिर में देखिए जाकर, वहाँ पर जो है ठाकुर जी को अक्षय तृतीया के दिन चंदन श्रृंगार धारण कराया जाता है। और अक्षय अक्षय तृतीया के दिन हमें ठाकुर जी को जो है खरबूजे का, ककड़ी का, खीरा यानी कि ठंडी चीज़ों का भोग लगाना है और उन्हें जौ का सत्तू या चने का सत्तू, आपको जो भी सत्तू मिले सत्तू का आपने ज़रूर भोग लगाना है, क्योंकि बांके बिहारी मंदिर में भी इस दिन जौ, चने और सत्तू के भोग लगाए जाते हैं और ठाकुर जी को ठंडी ठंडी चीज़ें पवाई जाती हैं कि जिससे उन्हें गर्मी का एहसास ना हो। और चंदन उनको जो है गुलाब जल और इत्र में घोल कर लगाया जाता है और उसके बाद वो चंदन प्रसादी होकर लोगों को जो है प्रसाद स्वरूप दिया जाता है। और जो आपने देखा था मेरी पिछली वीडियो में कि मैंने चंदन का गोला बनाया है, वो जो चंदन का गोला है वो आपको ज़रूर ठाकुर जी के चरणों में अर्पित करना है, क्योंकि ये जो गोला है ये सृष्टि का प्रतीक होता है और ठाकुर जी के चरणों में सारी सृष्टि जो है भगवान के श्री चरणों में ही है और इससे ठाकुर जी बहुत प्रसन्न होते हैं। और आप जब अक्षय तृतीया के दिन ये जो गोला है ठाकुर जी को अगर चढ़ा देते हैं और उसके बाद अपने मस्तक पर धारण करते हैं तो ये समझिए कि आपने अपने ठाकुर जी के चरणों की रज जो है मस्तक पर धारण की हुई है। और आपको एक ये उपाय बताती हूँ कि जैसे ही हम चंदन का श्रृंगार कर रहे हैं और अगर ऐसा होता है कि हमारे लाला का श्रृंगार जो है जब ये सूख जाता है और सूखने के बाद ये थोड़ा सा जो है सख्त हो जाता है। तो इसके बाद हमें क्या करना है कि गुलाब जल को एक स्प्रे बॉटल में लेना है और हल्का हल्का जो है उनके ऊपर स्प्रे करते रहना है ताकि ठाकुर जी को हमारे गर्मी का एहसास ना हो। और ये देखिए पूरा ये चंदन का श्रृंगार जो है ये हमने अपने ठाकुर जी के चरणों पे, उनके गले में जो है उनका हार भी हमने इसी चंदन से बनाया है। और लाल चंदन, इसमें हमने लाल चंदन, सफ़ेद चंदन और पीले चंदन का प्रयोग किया है। और उनकी पूरी जो पत्रावली है, आप ये जो देख रहे हैं उनके पैरों पर जो पत्रावली की जा रही है, ये भी पूरी चंदन से ही की जा रही है। और ये बहुत ही सुंदर और दिव्य श्रृंगार होता है। आपने ये मंदिरों में ही दर्शन किया होगा, पर हमने ये छोटा सा प्रयास किया है कि हम घर में अपने ठाकुर जी को जो है ये चंदन का श्रृंगार धारण करवाएँ। और ये श्रृंगार जो है बहुत ही समय लगता है इसे करवाने में और धीरे धीरे करके ये श्रृंगार जो है पूर्णता की ओर बढ़। जब आप ये श्रृंगार कर ठाकुर जी को कराएँगे तो उसके बाद आपने जो गुलाब जल है उसे लेकर थोड़ी थोड़ी देर बाद स्प्रे करते रहना है, क्योंकि जब चंदन का श्रृंगार सूख जाता है तो हमारे लाला तो एक बहुत छोटे से बच्चे हैं, तो उन्हें कितनी तकलीफ़ होगी। तो इसलिए हमें ये चाहिए कि उसके थोड़ी थोड़ी देर बाद हम उस पर गुलाब जल का स्प्रे करते रहें और उसके बाद हमें उन्हें नहला धुला कर सुंदर से वस्त्र धारण कराने हैं। तो ये देखिए अभी हमने ठाकुर जी के जो पहले चरणों पे ये देखिए इस तरीके से पूरे उनकी पत्रावली की है और उनके बहुत ही सुंदर और बहुत ही प्यारे से चरण बनाए हैं। और इसके बाद आपने क्या करना है, ये पूरी पत्रावली करने के बाद आपने ठाकुर जी को जो है पायल धारण करानी है। इस दिन बांके बिहारी मंदिर में ठाकुर जी को भी पायल धारण कराई जाती है। और इस चंदन श्रृंगार में आप देखिए कि हमने गोपी चंदन का, येलो चंदन का और लाल वाले चंदन का प्रयोग किया है, जिससे कि ये श्रृंगार बहुत ही सुंदर और उभर कर आ रहा है। और इसमें आप जो देख रहे हैं ये बहुत ही बारीक पत्रावली की जाती है ठाकुर जी के चरणों पर, ये देखिए। और ये जो पत्रावली है ये बहुत ही बारीक और बहुत ही अद्भुत होती है। और आपने देखा होगा कि ठाकुर जी की जो पत्रावली होती है वो उनके माथे पर, पैरों पर, चरणों में, ये देखिए ये सारी जो पत्रावली है उनके चरणों पर की जा रही है, क्योंकि अक्षय तृतीया के दिन ठाकुर जी के चरणों को जो है देखने का बहुत ही महत्व होता है। बांके बिहारी मंदिर में अगर आप ठाकुर जी के चरण दर्शन करते हैं तो आपको बद्रीनाथ जी के दर्शनों का सौभाग्य प्राप्त होता है। तो ठाकुर जी जो हैं हमारे, चाहे वो बांके बिहारी जी के रूप में हो, चाहे आपके लड्डू गोपाल हो, चाहे जुगल सरकार हो, अगर आपका उनके प्रति भाव है तो वो आपके घर में भी उसी रूप से विराजमान है जिस रूप से वो बिहारी जी मंदिर में है। तो ये देखिए अब हमारे ठाकुर जी का जो है श्रृंगार जो है हो चुका है और अब हम करेंगे इसमें कलर कॉम्बिनेशन। तो देखिए अब इसमें हम धीरे धीरे करके और कलर्स भी डालेंगे। ये देखिए जैसे कि इसमें अब येलो कलर डाल रही है, येलो कलर के चंदन को लगा रहे हैं, उसके बाद रेड कलर का चंदन लगाया जाएगा। और ठाकुर जी के जो पूरे चरण हैं उन्हें सुंदर सा ये देखिए उनको सुंदर सा सजाया जाएगा। और ये बहुत ही बारीक वर्क होता है, बहुत ही आराम से और बहुत ही धीरे धीरे जो है ये श्रृंगार किया जाता है। और ये जो आप अद्भुत श्रृंगार के दर्शन कर रहे हैं, ये हमने अक्षय तृतीया के उपलक्ष्य में ठाकुर जी को ये श्रृंगार जो है धारण करवाया है। क्योंकि चंदन का जो श्रृंगार है अक्षय तृतीया से ठाकुर जी की चंदन यात्रा आरंभ हो जाती है और उनको हर दिन चंदन लगाया जाता है। आप अगर रोज़ यह श्रृंगार ना कर सकें तो आप सिर्फ चंदन को घोलकर ठाकुर जी को जो है एक तिलक लगाइए और उनके गालों पर हल्का सा चंदन लगा दीजिए उनके माथे पर, ताकि उन्हें ठंडक का अनुभव हो सके। और आप उन्हें ठंडी ठंडी चीज़ें पवाइए, उन्हें ठंडी ठंडी चीज़ों का भोग लगाइए। गर्मी में आप उन्हें मैंगो शेक पिला सकते हैं, यानी कि आम रस, या आप ठंडा दूध पिला सकते हैं। आप उनके लिए खीर बना सकते हैं, आप उनको ककड़ी, खीरा, खरबूजा जो कि गर्मियों के मौसमी फल हैं, आप सब उन्हें पवा सकते हैं। और गर्मियों में ठाकुर जी को बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है तो ये इसीलिए उनको ये सब ठंडी ठंडी चीज़ें पवाई जाती हैं और उन्हें ये जो चंदन का श्रृंगार है ये भी धारण इसीलिए कराया जाता है। और अब ये देखिए कि हम जो ठाकुर जी का वक्षस्थल है वहाँ पर राधे नाम लिखा भी लिखा है हमने। और आप मुझे कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताएँ कि आपको हमारे ठाकुर जी का ये चंदन श्रृंगार कैसा लगा। ये देखिए अब ये पीले चंदन से जो है ठाकुर जी के, ये देखिए अब वक्षस्थल पर राधा नाम भी लिखा जाएगा और ये उनका श्रृंगार जो है पूरा, ये देखिए अब ये राधा नाम जो है ठाकुर जी के वक्षस्थल पर लिखा जा रहा है पीले रंग से।
पैसे लगेंगे।
ये देखिए ये लिख दिया गया है राधा और ये उनके, ये देखिए बहुत ही आराम से और बहुत ही बारीकी से श्रृंगार करना पड़ता है।
नहीं कॉन्टेक्ट आपका पाँच सौ रुपये से स्टार्टिंग। और क्या भाई सही बात है।
और जो बांके बिहारी मंदिर है उसमें चंदन घिसना कब आरंभ हो जाता है।
इतने पैसे पता कितने ले लेते होंगे लोग।
वृंदावन में होली के बाद से ही चंदन घिसना आरंभ हो। ये देखिए ये राधे नाम कितना प्यारा और कितना सुंदर सा लग रहा है ठाकुर जी के वक्षस्थल पर। और जो होली के बाद से ही ये चंदन जो है घिसना आरंभ हो जाता है, क्योंकि ठाकुर जी को पूरी दिव्य वो चंदन यात्रा कराई जाती है और जो ये चंदन है ये रोज़ उनमें लगाया जाता है। और ये जो चंदन है ये बाहर से मैसूर से आता है और वहाँ पर उनको घिस कर उन्हें वहीं पर ही घिसा जाता है उस चंदन को, और शुद्ध इत्र में और गुलाब जल में ये चंदन जो है घिसा जाता है। और अब ये देखिए हमारी लाडो, क्योंकि हम लाडो के तो हम सिर्फ माथे पर ही लगा रहे हैं चंदन, और ठाकुर जी को जो है वो पूरा उनका चंदन का श्रृंगार हो चुका है। और अब हमारी ये देखिए गौरांगी के भी चंदन लगा रहे हैं। तो मेरी वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।